हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में हम लोग King George Medical University Lucknow 2021 के रिस्पेक्ट में हम लोग आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं कि 2021 के लिए जो भी स्टूडेंट कौन सा course BSc nursing BSc nursing का कोर्स जो फोर ईयर का कोर्स होता है, तो जो एडमिशन प्रोसेस है उसमें कितनी सीटें हैं टोटल ये देखने वाले हैं। तो ये बीएससी नर्सिंग 2020 का प्रॉस्पेक्टस है। 2021 का जैसे ही कोई इन्फॉर्मेशन आएगा आपको तुरंत सूचित किया जाएगा। अभी आपके पास समथिंग में ये समझिए कि टाइम है। अभी ये हम पहले से आप लोग को पूरा इन्फॉर्म करेंगे कि कैसे आपको पढ़ाई करनी है और मैं प्रिपरेशन भी करा रहा हूँ, उसी हिसाब से आप अच्छे से पढ़ाई करते रहिए, आसानी से सिलेक्शन हो जाएगा। तो पूरा इस वीडियो में आज हम लोग देखेंगे कैसे क्या आपको यहाँ पे क्या कैसे कितनी सीटें हैं, तो पूरा कंप्लीट आप लोग देखिए, पूरी जानकारी इसमें मिल जाएगी कि आप लोग KGMU में अगर 2021 में बीएससी नर्सिंग का कोर्स करना चाहते हैं तो कैसे क्या करना है। तो ये देख लीजिए इसमें कितने गवर्नमेंट कॉलेज हैं, कितने प्राइवेट कॉलेज हैं। तो ये फर्स्ट छोड़ दीजिए, ये गवर् ये आपका गवर्नमेंट कॉलेज है और जितने ये सभी और हैं, second number, third number, fourth number, five, six, ये क्या हैं, ये इसी कॉलेज से जुड़े हुए हैं, अफिलिएटेड कॉलेज हैं। जो ये जुड़े हुए हैं इनकी फ़ीस अधिक होती है, इनकी फ़ीस जो गवर्नमेंट कॉलेज है इसकी फ़ीस तो कम होती है। तो इसमें अभी जैसे फॉर्म आएगा पूरा कंप्लीट बता दूंगा कितनी फ़ीस समथिंग में कितने फ़ीस लगेंगी। तो समथिंग लिया जाता है। और हॉस्टल जो होता है वो आपका कुछ पैसे एक साल का पाँच से छः हज़ार रुपये ओनली लगते हैं। किसके हॉस्टल के मिनिमम रुपए लगते हैं, पाँच से छः हज़ार रुपये मान के चलिए आपको पर साल पर ईयर लगते हैं। और इसमें गवर्नमेंट कॉलेज में जो आपकी जो ये कितनी सीटें हैं, टोटल हंड्रेड सीटें हैं, ये देख लीजिए गवर्नमेंट यहाँ पे लिखा गया है। और ये प्राइवेट अफिलिएटेड नर्सिंग कॉलेज, ये अफिलिएटेड मीन्स इससे KGMU से ही जुड़ी हुई हैं ये सभी कॉलेज। तो इसमें फिफ्टी, इसमें सिक्सटी, इसमें सिक्सटी, इसमें थर्टी, इसमें फोर्टी, तो ये आप लोग देख लीजिए इसमें कॉलेज है। बट अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज से यहाँ से काफ़ी स्टूडेंट यहीं से करना चाहते हैं गवर्नमेंट से, प्राइवेट में तो वो बाद में स्टूडेंट लेंगे, अगर नहीं हो पाता तो फिर मजबूरी जिसको कहते हैं तब ये लेते हैं। फर्स्ट चॉइस तो स्टूडेंट का यही रहेगा और यही रहना भी चाहिए क्योंकि ये गवर्नमेंट कॉलेज है और KGMU बेस्ट कॉलेज है। तो ये चलिए इसमें कितनी सीटें टोटल हैं, एक कॉलेज है और सेवन नंबर भी कॉलेज है, इसमें कितने फोर्टी सीटें हैं। तो टोटल आपकी सीटें जो के बीएससी नर्सिंग की यहाँ होती हैं तो थ्री एट्टी मतलब तीन सौ अस्सी सीटों के लिए आपकी ये एग्ज़ाम एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है। हो सकता है कि अब की बार कुछ सीटें बढ़ जाएं, बट जो गवर्नमेंट सीटें हैं वो तो फिक्स रहेंगी, बढ़ेंगी तो प्राइवेट में बढ़ेंगी। तो थ्री एट्टी तीन सौ अस्सी सीटों पे आपकी होगी। तो चलिए पूरा इसमें देखते हैं, आपको परीक्षा देना पड़ेगा, पर आप उसमें अच्छा करेंगे फिर काउंसलिंग के थ्रू आपको मिलेगी। क्योंकि कोविड में जब हुआ था में तो लिख भी दिया गया कि ओनली इसी ईयर के लिए ये किया गया है। तो जैसे ही कोई इसकी जानकारी आएगी तुरंत आपको सूचित किया जाएगा। तो चलिए हम लोग इसके पहले देखते हैं कि कैसे क्या हुआ था और इसमें पेपर क्या पूछा जाएगा, कैसे क्या होता है। तो चलिए कुछ देख लेते हैं। इंस्ट्रक्शन दिया गया है जो कैंडिडेट के लिए कैसे क्या होता है। यहाँ पे जब एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है तो वो कितने समय का होता है, तो ये देख लीजिए। First number, examination will be 180 minute means three hours, मतलब तीन घंटे का आपका पेपर होने वाला है। और इसमें आपको क्या करना है, इसमें देख लीजिए ये लिखा गया, candidate are advised not bring this examination hall, there no provision for safe keeping. ये देख लीजिए, examination will be on MCQ basis in English language only. यहाँ पे एक प्रॉब्लम हो जाती है यूपी बोर्ड वाले स्टूडेंट के, जो कहीं प्रिपरेशन नहीं किए रहते हैं, उनके लिए तो हिंदी होना चाहिए, हिंदी और इंग्लिश दोनों होना चाहिए। बट ये यूनिवर्सिटी क्या करती है, ये पेपर जो देती है ओनली इंग्लिश लैंग्वेज में आपका पेपर रहेगा। जो बायोलॉजी, केमिस्ट्री, फिजिक्स और जनरल नॉलेज और इंग्लिश जो पूछी जाती है, पांच सब्जेक्ट यहाँ पे पूछे जाते हैं। तो वो, वो जो पांचों सब्जेक्ट का लैंग्वेज होता है वो ओनली इंग्लिश में आता है, तो हिंदी में होता नहीं है। तो कंपटीशन यहीं पे और क्या हो जाती है आपकी कंपटीशन, मतलब अच्छा जो यूपी बोर्ड वाले हैं उनके लिए तो ये हो ही नहीं पाता है, सिलेक्शन नहीं हो पाता। तो यहाँ अगर यूपी बोर्ड का स्टूडेंट है वो प्रिपरेशन कहीं पे किया है तो फिर हो जाएगा, तो फिर हो ही जाता सिलेक्शन। और अगर नहीं, ओनली यूपी बोर्ड ट्वेल्थ पास करके फॉर्म अप्लाई कर देते हैं तो फिर होना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि पहली बार इंग्लिश वहाँ पे मिलती है। तो यहाँ ये देख लीजिए, ये examination M C Q basis होगा, एक क्वेश्चन दिया रहेगा और उसके A B C D option दिए रहते हैं, चार ऑप्शन दिया रहता है, एक ऑप्शन आपको जो सही रहेगा वही टिक करना रहता है। अब सही कौन रहता है ये आपको देखना रहता है, कोई बताएगा नहीं, ये आपके बेसिस पे होगा। और ये देख लीजिए, M C Q has one correct option, एक चार ऑप्शन दिया रहेगा, एक करेक्ट रहेगा। और there shall be no negative marking, अगर आप गलत कर जाते हैं क्वेश्चन, सही नहीं लगा पाएंगे, दूसरे पे लगा देंगे, तो फिर मतलब नो निगेटिव मार्किंग, कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होती है। तो ये हो गया। और आपको चलिए नेक्स्ट आगे दिखाते हैं। तो इसमें जो आपका Application फॉर्म जब आएगा, जब आप तो ऑनलाइन फॉर्म इसका फिलअप किया जाता है। ऑनलाइन फिलअप का जो चार्ज ये होता है दो हज़ार रुपये आपके जनरल ओबीसी के लगते हैं, और एससी शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब कास्ट के स्टूडेंट को बारह सौ रुपये लगते हैं। तो दो हज़ार रुपये और बारह सौ रुपये इसके ओनली Application फॉर्म अप्लाई के समय ही लग जाते हैं। और ये देख लीजिए इसमें क्या-क्या आपको क्या-क्या पढ़ना चाहिए और अच्छे से पढ़ाई करनी चाहिए कि आपका सिलेक्शन 2021 में 100% होना चाहिए अगर आप अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं कर रहे हैं। और देख लीजिए आपको क्या-क्या पढ़ना है, फिजिक्स पढ़ना है और केमिस्ट्री पढ़ना है, बायोलॉजी आपको पढ़ना है और इंग्लिश पढ़ना है।
और आपका इंग्लिश से क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाते हैं बीस क्वेश्चन और जनरल नॉलेज से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये आपके क्वेश्चन यहाँ यहाँ से आएंगे, तो आपको इतने चीज़ें अच्छे से आनी चाहिए। फिजिक्स आनी चाहिए, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, ये तीनों तो मैं अपने चैनल पे ही कराता हूँ और अच्छे से करा भी रहा हूँ। पिछली बार जितनी वीडियो पड़ी हुई है सब आप लोग रिवाइज ज़रूर करिए, अभी से शुरू कर दीजिए। जिस दिन से वीडियो आपको दिख देख रहे हैं उसी दिन से आप लोग शुरू कर दीजिए। चैनल पे जाइए, वहाँ पे प्लेलिस्ट है, काफ़ी वीडियो बनी हुई है। तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी यहाँ से करिए, इंग्लिश खुद कर लीजिए या फिर और कोई चैनल ढूंढ लीजिए और जनरल नॉलेज आप बेसिक जनरल नॉलेज आप पढ़ते रहिए। तो पूरी कंप्लीट वीडियो आप अगर देखते हैं तो आपको पूरी फुल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो यहाँ पे अगर आप टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी वन में एंट्रेंस एग्ज़ाम देंगे, ट्वेंटी वन में, ट्वेंटी वन बैच के लिए, तो ये जो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर, ये क्वेश्चन और काफ़ी बनता है कि कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो दो सौ क्वेश्चन यहाँ पे आते हैं और वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेंगे। और इसकी वीडियो जैसे ही कोई इन्फॉर्मेशन इसकी आएगी तुरंत आपको बताया जाएगा। और ये मान के चलिए कि इसका entrance exam date कब है, अभी कौन सा मार्च अभी चल रहा है तो मार्च हो गया, मार्च के बाद कौन सा आएगा, अप्रैल आएगा, मई, जून, जुलाई। आप अभी ये जुलाई मान के चलिए, कौन सा मंथ, जुलाई मान मान के अभी चलिए कि जुलाई में आपका एग्ज़ाम होगा। तो आपके पास कितना समय है, वन टू थ्री, तीन मंथ आपके पास समय है। चार ये भी जोड़ सकते हैं, जुलाई बीस पच्चीस तक हो सकता चलिए कि आपके पास समय है, तो फोर मंथ या थ्री मंथ या साढ़े तीन मंथ ऐसे मान के चलिए। तो आप लोग अच्छे से पढ़ाई करेंगे तो फिर सिलेक्शन हो जाएगा। और जैसे भी कोई इसका इन्फॉर्मेशन आएगा तुरंत आपको सूचना दी जाएगी। और नेक्स्ट वीडियो सिलेबस, जैसे फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया, बायोलॉजी में क्या आपको पढ़ने हैं अच्छे से, तो वहीं से सभी क्वेश्चन आएंगे, आसानी से सिलेक्शन हो जाएगा। तो नेक्स्ट वीडियो सिलेबस पे ही बनेगी। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे आपसे। Thank you.